आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं Topic Wise MCQ series में। यह मॉडर्न हिस्ट्री का टॉपिक इसमें शामिल किया गया, जिसमें हम लोग गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय से संबंधित महत्वपूर्ण MCQ सीरीज को देखेंगे। आज के जो भी क्लासेस आपके 45 मिनट वाली क्लास में हम लोग बात करेंगे, 15 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर अभ्यास करेंगे, उसका सटीक उत्तर देखने, देखने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ महत्वपूर्ण टॉपिक को इस का संग्रह किया गया इस सेशन में। तो यह वीडियो आप लोगों को 9 पी एम में अपलोड हो जाएगा, तो आप लगातार आप इस पर बने रहिएगा। हमने आप लोगों को एक शेड्यूल दिया है जिसके आधार पर सारी क्लासेज होंगी। आपको यह पहले इसका क्वेश्चन अभ्यास आप लोगों को गूगल फॉर्म के माध्यम से गूगल फॉर्म के माध्यम से आप लोगों को लिंक शेयर किया जाता है और उस लिंक के माध्यम से आप लोग एग्जाम देते हैं, टेस्ट देते हैं। उस, उसी टेस्ट का जो सब्जेक्ट का जो टॉपिक है उसका अभ्यास रहेगा और करंट अभ्यास, current affairs जो उसमें 15 क्वेश्चन होते हैं, 10 क्वेश्चन होते हैं, उसको क्या किया जाएगा, वो आपको डेली MCQ सीरीज में शामिल कर लिया जाएगा। तो चलिए लगातार हम लोग बात करेंगे। तो पहले प्रश्न पर आते हैं बिना समय गंवाए हुए। तो इसे हम लोग देखते हैं पहले प्रश्न के तौर पर क्या पूछा गया है। तो पहला प्रश्न है, गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सी नीति पेश की थी? अर्थात कहने का अर्थ है लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ब्रिटिश विस्तार के लिए, ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार के लिए कौन सी नीति की अपनाई गई थी। पहला एक था सहायक संधि, दूसरा सर्वोच्चता का नीति, तीसरा व्यापकत्व का सिद्धांत, या ऑप्शन डी घेरे की नीति। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर आप, आपको ऑप्शन सी होगा, जिसमें आपको बोला गया है व्यापकत्व का सिद्धांत। तो इसके अतिरिक्त हम लोग बात करते हैं, कुछ बातों को देखते हैं, कुछ चीज़ों को समझने का प्रयास करें ताकि आप उसको बेहतर तरीके से समझ सकें। कुछ एक्सप्लेनेशन को देखेंगे, वन सेकेंड होल्ड कीजिएगा। चलिए तो देखिए, सबसे पहले ध्यान रखिएगा, इसके अतिरिक्त यह कब लाया गया था, तो यह लॉर्ड डलहौजी के द्वारा कब लाया गया था, 1840 के दशक में लाया गया था, क्योंकि इसका शासनकाल वही था। इसने अंत में लाया, अंत में लाया लॉर्ड डलहौजी के द्वारा इस सिद्धांत को लागू किया गया था। इसके तहत किया क्या गया था, तो इसके तहत अंग्रेजों के द्वारा जो क्षेत्र थे, किसी द्वारा किसी भौगोलिक क्षेत्र को, किसी शासक को, शासक को क्या करता, जिसके निसंतान थे, अर्थात कहने का मतलब जिनको कोई संतान नहीं था, उसे निसंतान को उनकी वंशानुगत जो, जो साम्राज्य का विस्तार किया जाता था, अपने पद, पद का जो अगला शासक कौन होगा उसके लिए जिन्हें चुना जाता था, वैसे शासकों के जिसके निसं-, निसंतान थे, तो उनके उत्तराधिकार के नियम को क्या किया, बदल दिया गया। उत्तराधिकार के नियम को बदल दिया गया था ब्रिटिशों के द्वारा, और इसी को कहा गया गोद लेने का अधिकार नहीं दिया गया, गोद लेने का अधिकार नहीं दिया गया। और इसी अधिकार के तहत क्या हुआ, लॉर्ड डलहौजी ने इस नीति के तहत इसे समाप्त कर दिया, जिसके बाद बहुत से राजा राजघरानों को शक्तियां छीन ली गई, जिसमें कुछ शासकों का नाम आपको याद रखना है। कब व्यवगत सिद्धांत के तहत किन शासकों को शामिल किया गया था देसी शासकों का, तो ध्यान रखिए सब सतारा याद रखना, सतारा कब 1848 ईस्वी में याद रखना है। उसके बाद आपको जैतपुर, जैतपुर या संभलपुर भी याद रखिएगा, संभलपुर दोनों एक ही साथ हुआ था, संभलपुर ध्यान रखिएगा, संभलपुर जिसे अठारह सौ आपको उनचास ईस्वी में। बघात याद रखना है, बघात कब इसको व्यवगत सिद्धांत के तहत शामिल किया गया था 1850 में। अगर इसके अतिरिक्त हम बात करें झांसी, जहां झांसी की रानी आप लोग नाम सुनते होंगे अठारह सौ सत्तावन के युद्ध में, उसमें भी अठारह सौ तिरपन को उनको क्या किया, इस नीति के तहत उनके डलहौजी के शासनकाल के दौरान ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया। के कारण क्या था, केवल निसंतान होना या उत्तराधिकार के नियम का ना हो, लागू होना। उसके बाद नागपुर याद रखना है, नागपुर कब था, नागपुर अठारह सौ आपको अठारह सौ चौवन याद रखना है। और लास्ट में करौली याद रखना है, करौली महत्वपूर्ण है, सभी एग्जाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछे जा चुके हैं, इसलिए सारे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण शासकों का नाम मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। इसके अतिरिक्त नोट करके याद रखना है क्या आपको कुशासन के आधार पर, कुशासन के आधार पर आरोप पर अवध को, अवध को कब मिलाया गया, अवध को अठारह सौ छप्पन में मिलाया गया। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन PYQ आप लोग लगाते होंगे तो इसका उत्तर देखते होंगे, सारे उत्तर आपको यह कहाँ मिल जाएगा, पीडीएफ आपको एक एमसीक्यू जाइएगा yukti ias के ऐप पर, yukti ias के ऐप पर जाइएगा, वहाँ पे एक पैकेज बना हुआ है daily M C, daily topic wise MCQ series में, वहाँ पर मात्र आपको निन्यानवे पेड करना और इस सारे सीरीज़ को जैसे हिस्ट्री का, पॉलिटी का, ज्योग्राफी का, आप उसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आगे हम बात करेंगे दूसरा असैनिक, जो इसका प्रश्न देखते हैं, असैनिक प्रशासन 1905 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। तो पहला कथन है लॉर्ड डल कर्जन के कर्जन ने प्रांतीय सीमाओं में पुनर्गठित करने का निर्णय लिया, क्या यह कथन सही है? पूर्वी बंगाल और आसाम, अभी बस असम बोला जाता है, आसाम ध्यान रखें, नामक एक नया प्रांत का गठन किया गया। तो इसका नीचे दिए गए कूटों का सही उत्तर चुनने को बोला, अर्थात सही उत्तर क्या है देख लेते हैं। तो कूट में दिया हुआ है केवल एक, एक दो दोनों, ऑप्शन सी में केवल सी और डी में ना तो एक ना तो दो, इसके बारे में बता बात की जा रही है। तो सही कथन क्या इसका है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, अर्थात एक और दो दोनों कथन सही है। तो अतिरिक्त हम इसमें बात करें तो ध्यान रखिएगा कुछ चीज़ों को ध्यान रखना, जैसे लॉर्ड कर्जन ने वर्ष 1905, याद रखिएगा लॉर्ड कर्जन ने कब 1905 में, कब 1905 में प्रांतीय सीमाओं का पुनर्गठन किया। किसका? प्रांतीय सीमाओं का।
प्रांतीय सीमाओं का पुनर्गठन किया। और पुनर्गठन करने का अर्थ समझिएगा, पुनर्गठित किया और इसने नए क्षेत्रों को क्या किया, गठित किया। जिसमें कर्जन बंगाल का, बंगाल का क्या करता है, दो भागों में बांट देता है, दो भागों में बांट देता है, जिसे हम लोग एक पूर्वी बंगाल कहते हैं। आप लोग को याद होगा स्वदेशी आंदोलन जब चलाए गए थे, जब पूर्वी बंगाल में और पश्चिमी बंगाल आसाम के क्षेत्र में, और एक याद रखिएगा पूर्वी बंगाल और आसाम प्लस आसाम के क्षेत्र थे और एक पश्चिमी बंगाल था, याद होगा आप लोगों को। पूरा बंगाल में जब क्रांतिकारी आंदोलन महत्वपूर्ण हो रहे थे, आज़ादी के मांग को लेकर लोग एकजुट हो रहे थे, उसमें लॉर्ड कर्जन ने यह नीति अपनाई, उसी नीति से यह प्रश्न पूछा गया है। और उसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा, ये आसाम एक नया प्रांत बनाया गया, बंगाल एक नया प्रांत बनाया गया। उसके बाद ध्यान रखिए नए प्रांत बनाए गए, बंगाल के पश्चिमी बंगाल जो बना उसमें ध्यान रखिएगा बिहार शामिल था, बिहार प्लस आपको उड़ीसा प्लस छोटा नागपुर जो झारखंड अभी क्षेत्र कहा जाता है, ध्यान रखिएगा छोटा नागपुर का कुछ क्षेत्र था और ध्यान रखिएगा इसमें शामिल किया गया। तो आपसे यह प्रश्न पूछ सकता है नए प्रांत में आसाम का सृजन यहाँ पर हुआ था। अब इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा केवल प्रांतीय सीमाओं का वर्णन, ध्यान रखिएगा प्रांतीय सीमाओं का निर्धारण केवल इसी क्षेत्र के लिए नहीं हुआ, इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा प्लस याद रखना मद्रास में भी कुछ क्षेत्र में बदलाव किए गए थे और मध्य प्रांत में भी। आपसे यह प्रश्न पूछा जाता है, आप लोग को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में दिया गया, आप लोग इसे जरूर बना के देखिएगा, प्रश्न यहाँ से पूछे गए हैं। इसके अतिरिक्त कौन-कौन से क्षेत्रों का पुनर्निर्धारण किया गया, इसके अतिरिक्त हम बात करें, इसके अतिरिक्त और भी बात की जाए तो अगस्त याद रखिएगा, अगस्त 1905 में क्या किया गया, असैनिक, असैनिक प्रशासन, क्या है असैनिक प्रशासन, जो सैनिक जिसमें शामिल नहीं होता, अर्थात इसे कह सकते हैं हम लोग प्रशासनिक बदलाव के तौर पर, प्रशासनिक बदलाव के तौर पर इसे देखते हैं। तो ध्यान रखिएगा एक प्रकार का बदलाव था जो स्वदेशी आंदोलन को जन्म दिया। स्वदेशी आंदोलन आप नाम सुनते होंगे, स्वदेशी आंदोलन का यहाँ हुआ, शुरुआत हुआ। साथ ही साथ ध्यान रखिएगा इसी संदर्भ में कलकत्ता में घटना घटी, कलकत्ता में इसी दौरान कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन का औपचारिक क्या हुआ, स्वदेशी आंदोलन का औपचारिक घोषणा हो जाता है। उसके बाद आंदोलन चलता है। आगे प्रश्नों में हम इसे देखेंगे और भी चीज़ों को शामिल करेंगे। अभी गवर्नर जनरल पर बात हो रही तो विशेष तौर पर हम लोग गवर्नर जनरल पर ही टिके रहेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुलेमित नहीं है। एक युग्म दिया गया ऑप्शन में, उसमें सुलेमित नहीं है, सुन देखना है। तो पहला देख लेते हैं, हेक्टर मुर्नो बक्सर का युद्ध क्या है, इसके समय में हुआ था। लॉर्ड हेस्टिंग्स आंग्ल नेपाल युद्ध इसके समय में हुआ था। लॉर्ड वेलेजली चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध इसके शासनकाल में हुआ था। या लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध क्या इसके शासनकाल में हुआ था? अब ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग को किसी प्रश्न का उत्तर जानकारी हो तो इसका उत्तर कहाँ दे सकते हैं? कमेंट सेक्शन में आप दे सकते हैं। और कमेंट सेक्शन में जैसे तीन का ए सही होगा तो ऐसे देना है, ठीक है। तीन का बी सही है तो तीन का बी आपको ऐसे उत्तर देना है। क्लियर है? तो इसका उत्तर देखते हैं, तीन नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध, यह गलत कथन है। यह कब हुआ है ध्यान रखिएगा, यह आपको जो यह काल किस किस काल में हुआ, तो यह लॉर्ड लॉर्ड हैनस्ट्रिंग के समय हुआ है। किसके समय में? हैनस्ट्रिंग के समय में हुआ है यह घटना। तो यह घटना इसके संदर्भ में कि आपको यह गलत कथन दिया गया है, बाकी सारी कथन सही है। अगर हम इसके बाद बात करें तो इस युद्ध में, मराठा युद्ध में ध्यान रखिएगा, मराठा युद्ध में कौन था इसका सम्राट जो आपको नेतृत्व कर रहा था? पेशवा के बाजीराव। तो पेशवा बाजीराव को याद रखना है, बाजीराव इनके इनके सेनापति थे मराठा युद्ध के दौरान। यह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया और मराठा युद्ध के बीच संपन्न एक निर्णायक युद्ध के तौर पर देखा जाता है। किस रूप पर? निर्णायक युद्ध के तौर पर देखा जाता है। अगर इसके अतिरिक्त हम बात करें चतुर्थ चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध की, तो ये कब हुआ है? तो ध्यान रखिएगा, इसको यहाँ पर देख सकते हैं सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली के काल में हुआ था। और आंग्ल युद्ध, आंग्ल नेपाल युद्ध, ध्यान रखिएगा, आंग्ल नेपाल युद्ध यह कब हुआ है? 1814 से लेकर 16 के बीच आपको किसके? लॉर्ड हेस्टिंग के समय में हुआ है। और बक्सर का युद्ध आपको सत्रह सौ चौंसठ में ईस्वी में हेक्टर मिनो के नेतृत्व में हुआ था। तो इसके घटनाक्रम आपको याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, चौथे नंबर प्रश्न पर आते हैं। इंपीरियल जो क्रेडिट क्रेडिट कॉर्प्स है, इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना किसने की थी अर्थात किस गवर्नर जनरल या गवर्नर या वायसराय के द्वारा की गई थी, यह प्रश्न पूछा गया है। तो आप ध्यान रखिएगा, ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन एक Lord Minto, option D B Lord Curzon, option C Lord Lytton या ऑप्शन डी लॉर्ड रिपन। तो यह किसके काल में हुआ? तो याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपको, ऑप्शन बी में लॉर्ड कर्जन के समय काल में हुआ। यह कब हुआ ध्यान रखिएगा, 1909 में, 1909 में इसकी स्थापना की जाती है। 1909 में इसकी स्थापना की जाती है किसके द्वारा? लॉर्ड कर्जन के द्वारा। अब याद रखिएगा इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, उद्देश्य क्या था, उद्देश्य ध्यान रखिएगा, देसी रस, देसी जो राज, राज्य, राजों, राजाओं या राज्यों के जो राजकुमार है, राजकुमारों एवं सामंतों को क्या करना था, सामंतों को, सामंतों को के पुत्रों को क्या करना था, सैनिक शिक्षा देना था। क्या देना था? सैनिक शिक्षा। यह याद रखना, इस कॉप्स का यह अर्थ था, इसका उद्देश्य था। और शिक्षा का प्रबंध करना, शिक्षा की जानकारी देना, यह मुख्य रूप से ध्यान रखिएगा क्या था, कैडेट कोर। आप लोग देखते हैं ट्रेनिंग कॉलेज होता है या सैन्य कॉलेज होता है, कैडेट कोर या सैन्य स्कूल के तौर पर इसे जानते हैं। क्या नाम जानते हैं? सैन्य स्कूल के तौर पर इसे जानते हैं। यह जानकारी आपको होना चाहिए। यह लॉर्ड कर्जन का प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण के तौर पर भी देखा जाता है। यहाँ पर लॉर्ड कर्जन के नेतृत्व में यह कार्य हो रहा था, यह कॉप्स चलाया जा रहा था। अब है कि इसके अतिरिक्त ध्यान रखना, इसके अतिरिक्त कॉप्स के मेजर प्रथम कमांडेंट कौन थे? प्रथम कमांडेंट याद रखिएगा, प्रथम कमांडेंट कौन थे? तो major major D H D H Cameron, याद रखिएगा, कैमरून इसके कौन थे? प्रथम कमांडेंट थे। महाराजा महाराजा याद रखिएगा, महाराजा प्रताप सिंह क्या थे? प्रताप सिंह, प्रताप सिंह इसके प्रथम मानद कमांडेंट थे, अर्थात इनको मिला यहाँ से डिग्री कि यहाँ से इनको इनकी ट्रेनिंग समाप्त होती है। तो ये दोनों आपको इंपॉर्टेंट है, इससे संबंधित जानकारी होनी चाहिए। और P Y Q previous year question आप लोग जरूर लगाइएगा। देखिए यही शेड्यूल है, इस शेड्यूल के अनुसार आप लोग एग्जाम दीजिएगा, टेस्ट दीजिएगा। आपको देखिए पाँच तारीख को <coughs> सॉरी सात तारीख को इसके टेस्ट हो चुके हैं। नौ तारीख आज आप लोगों को टेस्ट सुबह सात बजे आप लोगों को शेयर किया गया था, आप लोग उसे ज़रूर शामिल होइएगा। और इसी का शाम को नौ पी एम में आप लोगों को वीडियो अपलोड कर दिया है। प्रत्येक दिन आपको ग्यारह अप्रैल को देखिए सात ए एम में इसके क्वेश्चन दे दिए जाएंगे और नौ पी एम में आपको इसके वीडियो अपलोड हो जाएगा और इसे आप लोग रिवाइज कर सकते हैं। इसी तरह आपके शेड्यूल दिए गए हैं, इसे ज़रूर देखिएगा और ध्यान रखिएगा शेड्यूल के अनुसार तैयारी कीजिएगा। महत्वपूर्ण पंद्रह प्रश्न आपको इस टॉपिक से लगातार किए जाएंगे और इस सभी सेक्शन में होगा, history, polity, geography, economics, science, tech सभी के होंगे, ठीक है ना। और daily current affairs MCQ series तो चल ही रहा है। चलिए इसके अतिरिक्त हम बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुलेमित नहीं है, अर्थात फिर से एक युग्म दिया गया जो सुलेमित सुलेमित नहीं है, यह बात बोली जा रही है। तो देख लेते हैं क्या है प्रश्न के तौर पर ऑप्शन में। तो प्रथम है कि ठगी का दमन विलियम बेंटिक के काल में हुआ, इल्बर्ट बिट क्या लॉर्ड रिपन के काल में आया, रिंग फेंस की नीति वारेन हेस्टिंग के द्वारा अपनाई गई, या vernacular press act Lord Curzon के द्वारा लागू किया गया, यह कौन सुलेमित नहीं है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा ऑप्शन में आप लोग कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और महत्वपूर्ण लिंक दिए रहते हैं कमेंट सेक्शन में, आप उसका उपयोग कर सकते हैं, ऐप डाउनलोड कर सकते हैं या वेबसाइट यूज़ कर सकते हैं yukti ias का, आप उसका लाभ ले सकते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, option D vernacular press act Lord Curzon के द्वारा नहीं बल्कि लॉर्ड लिंटन के द्वारा लाया गया। किसके द्वारा लाया गया? लॉर्ड लिंटन के द्वारा। और यह प्रश्न बार बार पूछा जाता है, प्रीवियस ईयर किसी भी एग्जाम में उठा लीजिए आप, वहाँ पर आपको प्रश्न देखने को मिल जाएगा। अब ध्यान रखिएगा इस एक्ट का नाम क्या था, वर्नाकुलम प्रेस एक्ट का नाम आप लोग को ध्यान रखना है। तो इसको बोला जाता था वर्नाक्यूलर, प्रेस एक्ट, प्रेस एक्ट या भारतीय भाषा समाचार पत्र अधिनियम, अधिनियम कितना? अठारह सौ अठहत्तर, अठारह सौ अठहत्तर याद रखना है। इसके इसी नाम से पारित किया गया था। इसे क्या बोला जाता था? मुंह बंद करने वाला कानून, क्योंकि इसके तहत जब्त कर ली जाती थी किसी भी भारतीय प्रेस को, मुंह बंद करने वाला कानून। इसे याद रखना है आप लोगों को। और इसके अतिरिक्त हम और भी बातें करेंगे इसके तहत क्या-क्या कर लिया जाता है। इसकी अगर किसी भी ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ, ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ मान लीजिए कोई व्यक्ति विशेष या कोई संपादक क्या करता था, कोई प्रकाशन किसी प्रकार का कर लेता था, तो क्या होता था, उसकी जमानत जब्त कर ली जाती थी। जमानत जब्त करने का मतलब है कि जमानत जब्त कर ली जाती थी, फिर उसके बाद प्रकाशन को बंद कर दिया जाता था, उनका संपादकीय लाइसेंस रद्द कर दिया जाता था, यह अपराध पुनः किया जाता था। सरकार छापे कानून को, छापे खाने जो थे, छापे खाने प्रिंटिंग जो प्रिंटिंग प्रेस होता था उसे क्या कर लेता था, जब्त कर लेता था इस कानून के तहत। कहने का अर्थ है ब्रिटिश साम्राज्य के विरुद्ध आप कुछ लिख नहीं सकते हैं, कुछ बोल नहीं सकते हैं, कुछ छाप नहीं सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है, छाप नहीं सकते हैं, कुछ बोल नहीं कर सकते, कोई लिख नहीं सकते। ये कानून इसके तहत लागू किया गया था इस वर्नाकुलम प्रेस एक्ट में। तो किसके शासनकाल में? लॉर्ड लिटन के काल में। अब इसके अतिरिक्त कुछ जानकारी और भी इसके तहत जानकारी आपको होनी चाहिए, जैसे अर्स्किन पेरी का नाम आप लोग याद रखिएगा। पेरी ने इस अधिनियम को क्या बोला था? विपरीत गामी और असंगत, असंगत बोला था, यह उल्लंघन माना था इसे। भारत की भावी, भारत की भावी प्रगति के लिए घातक बोला। तो आपको इसके कोटेशन पूछ सकता था, घातक याद रखिएगा, घातक पग बताया था, पग बताया था, ताकि आप एक कॉन्सेप्ट सुनते हो, जितना किसी को मुट्ठी में बांध दो उससे बालू उतना ही घिस के बाहर निकलता है। आप लोग कॉन्सेप्ट सुनते होंगे ना, या प्यार मोहब्बत में किसी को जितना भी आप उस पर पाबंदी लगाएं, पाबंदी लगाएं तो वो उतना ही और भी उभर कर सामने आता। ऐसे ही इस, जो इस पेरी के द्वारा यह बोला गया कि यह विपरीतगामी या असंगत होगा, भारत की भावी प्रगति के लिए घातक पग होगा। अर्थात वर्नाकुलम प्रेस एक्ट और भी मांग को बढ़ा दिया, लोगों के आज़ादी की मांग को बढ़ा दिया, क्योंकि लोगों को लगने लगा, भारतीयों को लगने लगा कि हमारे अधिकारों का हनन कर रहा है ये लोग, पहले से भी थे, अब बोलने का अधिकार नहीं रहेगा, अब कुछ छापने का अधिकार नहीं। तो उस दौरान देखते हैं और भी मांगे बढ़ी आज़ादी का। इसके तहत ध्यान रखिएगा, कुछ एक्ट याद रखिएगा। इसके तहत एस एस एन बनर्जी का नाम याद रखिएगा। बनर्जी के द्वारा क्या बोला गया, इसे बोला गया कि आकाश के वज्रपात के खिलाफ, वज्रपात के, के, के समान माना कि जैसे वज्रपात गिरता है किसी के शरीर पर तो कैसे, कैसे उसका अस्तित्व समाप्त हो जाता है, वैसे ही समाचार पत्रों का अस्तित्व समाप्त होना दिखता है। उसी अधिनियम के तहत याद रखिएगा सोम प्रकाश, कुछ पत, पत, सोम प्रकाश याद नाम रखना है, भारत मिहिर नाम याद रखना है, मिहिर, मिहिर। उसके बाद ढाका, ढाका प्रकाश, ढाका प्रकाश, फिर सहचर, सहचर जैसे समाचार पत्र क्या हुए, पत्र बंद कर दिए गए या उसके नाम परिवर्तित कर दिए गए। पत्र पत्रिकाएं क्या हुआ, नाम परिवर्तन कर लिया या मामले दर्ज किए गए और इस पर पत्र पर बहुत से लोगों ने अपना नाम परिवर्तन कर लिया। तो इसका नाम इस एक्ट के साथ कुछ पत्रकारों को आता है, तो आप लोग इसे जरूर देखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, छठा नंबर प्रश्न। आराम से 45 मिनट में सारी चीज़ें, महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट चीज़ों को कवर किया जाएगा। अगर यह वीडियो अच्छा लगता है लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। तो पहली घटना है क्लाइव का पुनः भारत आगमन, दूसरी घटना इलाहाबाद की संधि, तीसरा बक्सर का युद्ध, चौथा है वारेन हेस्टिंग के भारत का गवर्नर बनना। तो उपयुक्त घटनाओं के घटित होने का कालाक्रम अनुसार अर्थात काल घटना के क्रम में किस वर्ष हुआ है उसके निम्नलिखित कूट में से सही क्रम को चुने, चयन करने कह रहा है। तो ऑप्शन देख ले, तो ऑप्शन क्या दिया गया, ऑप्शन ए में है तीन दो एक चार। क्या पहले तीन घटना हुई, फिर दो हुई, एक हुई, तब चार हुई। इसी तरह तीन एक दो चार, ऑप्शन सी तीन एक दो चार देखिए यहाँ हो गया, तो यहाँ पर तीन एक तीन, ऑप्शन देखिए यहाँ कुछ एरर हो गया है, इसे ठीक कर लेना। फिर ए दो एक चार तीन, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा तीन एक दो चार। अर्थात पहले क्या घटी, बक्सर का युद्ध हुआ, उसके बाद क्लाइव का पुनः भारत आगमन होता है, उसके इलाहाबाद की संधि होगी, उसके बाद वारेन हेस्टिंग भारत का गवर्नर बनेगा। तो चलिए घटनाक्रम को देख लेते हैं, एक नज़र से घटनाक्रम को देख लेते हैं थोड़ा सा कि क्या हो सकता है। देखिए बक्सर का युद्ध कब हुआ है, बक्सर का युद्ध आपको बाईस अक्टूबर, ओ सी टी में लिख दूँ काम चल जाएगा, अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में हुआ। और अगर इलाहाबाद की संधि की हम बात करें, क्लाइव की पुनः पुनः भारत आगमन की बात करें तो यह तीन मई आपको सत्रह सत्रह सौ पैंसठ में हुआ। अगर इलाहाबाद संधि की हम बात करें तो अगस्त, अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में हुआ। तो तीन मई पहले घटना घटती है और अगस्त में आपको इलाहाबाद की संधि होती है। वारेन हेस्टिंग का बंगाल का गवर्नर बनना कब हुआ, यह सत्रह सौ बहत्तर में हुआ है, यह सबसे अंत में हुआ, तो इसे याद रखिएगा। अब है कि भारत का वारेन हेस्टिंग जो गवर्नर था, तो इसके अतिरिक्त कुछ जानकारी रखनी है। जैसे भारत का प्रथम भारत का गवर्नर था, भारत का यह पर गवर्नर जनरल बना, गवर्नर जनरल बना। यहाँ पर कुछ एरर है तो गवर्नर जनरल की बात यहाँ देख लीजिएगा, जनरल इसको रख लेना है, कुछ एरर हो गया है जो गलत है। यह क्या है, यह प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया यूपीएससी में, तो यहाँ ऑप्शन गलत दिया गया था, इसी के लिए उसको मैं समझाने के लिए यहाँ पर इस तरह रखा हूँ। ध्यान रखिएगा, गवर्नर नहीं गवर्नर जनरल यह बना था जो आपको सत्रह सौ बहत्तर में, और सत्रह सौ चौहत्तर में क्या हुआ, सत्रह सौ चौहत्तर में बंगाल का गवर्नर पहले था, आपको ध्यान रखना, बंगाल का गवर्नर के तौर पर यह आया, गवर्नर जनरल बन गया। पहले गवर्नर था, सत्रह सौ बहत्तर में गवर्नर था, उसके बाद गवर्नर जनरल बन गया। क्लियर है? तो इसे जानकारी के तौर पर, अर्थात पहले गवर्नर होकर बंगाल का गवर्नर बनकर आता है, फिर भारत का गवर्नर जनरल बनता है। इस तरीके से जानकारी आपको होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट हम बात करें नेक्स्ट प्रश्न पर, सातवें नंबर प्रश्न पर, कि तृतीय आंग्ल जो युद्ध है से संबंधित कूट के बारे में, कूट के बारे में आपको जानकारी है देनी है। जैसे ऑप्शन देख लेते हैं, जो आंग तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ है किसके शासनकाल में, सर जॉन सॉर के, लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड हेस्टिंग या लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो इसका सही उत्तर क्या होगा आपको, ऑप्शन सी लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में यह युद्ध हुआ। इसके अतिरिक्त कुछ बातें हम देखें तो सबसे पहले याद रखना है कि हम प्रथम विश्व युद्ध की बात करते हैं, प्रथम युद्ध की बात करते हैं जिसमें इसकी बात होती है तो सत्रह सौ सत्रह सौ पचहत्तर से लेकर सत्रह सौ बेरासी की तहत होती है, यह फर्स्ट वाला होगा। अगर हम सेकेंड वाला आंग्ल मराठा युद्ध की बात करते हैं तो अठारह से अठारह सौ तीन से लेकर अठारह सौ पाँच ईस्वी सभी जगह होगा ईस्वी। अगर हम थर्ड आंग्ल मराठा युद्ध की बात करते हैं तो यह अठारह सौ सत्रह से लेकर उन्नीस ईस्वी तक होता है। क्लियर है? अब इसके अतिरिक्त ध्यान रखिएगा, इसके तहत सालाबाई की संधि हुई थी। क्या हुई थी? सा, सालबाई की संधि इसको कहते हैं, सालबाई की संधि हुई थी, संधि हुई थी, यह महत्वपूर्ण है। बहुत सी बातें हैं पर महत्वपूर्ण चीज़ें हम लोग देखेंगे। उसके बाद इसमें देवगांव की संधि हुई थी, देवगांव की संधि हुई थी। और हम तीसरे में बात करें तो ध्यान रखिएगा, इसी संधि के बाद क्या होता है कि आपको नागपुर में ग्वालियर संधि एक की जाती है, तृतीय, उसके बाद ग्वालियर संधि याद रखिएगा, ग्वालियर संधि। उसके बाद एक मंदसौर का संधि होता है। ये सब संधि याद रखना है, ठीक है। और यह कब हुआ था? अठारह सौ अठारह में हुआ था। ग्वालियर संधि अठारह सौ सत्रह में हुआ था। उसके अतिरिक्त और भी संधियां हैं जिसको याद रखना है। देवगांव की संधि, देवगांव की संधि कब हुई थी? अठारह सॉरी अठारह सौ तीन में होगी। अगर हम देवगांव के बाद हम सालाबाई की संधि देखते हैं सत्रह सौ बेरासी में होती है। उससे पहले भी कुछ संधि हुई थी, जैसे सूरत की संधि, आपको प्रश्न पूछा जाता है तो ये कब हुआ? सत्रह सौ पचहत्तर में हुआ। अगर हम पुरंदर की संधि बोलते हैं, पुरंदर की संधि बोलते हैं संधि बोलते ये कब हुआ? सत्रह सौ छिहत्तर में। तो ये महत्वपूर्ण संधियां हैं, इसे जरूर याद रखना आप लोगों को। आठवें नंबर प्रश्न पर आते हैं, इल्बर्ट बिल विवाद के संबंधित कौन सा कथन, संबंधित कथन क्या बोल रहा है, सही है? तो ऑप्शन देख लेते हैं। भारतीय द्वारा हथियार लेकर चलने कुछ प्रतिबंधों को लागू किया गया था, इल्बर्ट बिल ये इससे संबंधित था। या भारतीय भाषाओं को प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों पत्रिकाओं को प्रतिबंधित लागू किया गया, क्या इस बिल, यह बिल इससे संबंधित था। यूरोप के लोगों के मामलों सुनवाई करने के लिए भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई अयोग्यता को हटाने जाना था, इससे संबंधित था। या ऑप्शन डी में आयातित सूती कपड़े पर लगाए गए शुल्क को हटाना था। तो क्या यह तीन चारों ऑप्शन में कौन सा सही है? तो इसको कूट को देखते हैं। कूट क्या दिया गया है ऑप्शन में? ऑप्शन ए केवल सही, सही है, क्या एक दो दोनों संबंधित था, सॉरी ऑप्शन बी में केवल बी संबंधित था, ऑप्शन सी में केवल सी संबंधित था, या ऑप्शन डी में ए और सी दोनों संबंधित था। क्या इस पर कुछ भारतीयों द्वारा हथियार लेकर ले जाने पर कुछ प्रतिबंध लगाए गए थे, या भाषीय, भारतीय भाषाओं में प्रकाशित जो यूरोपीय द्वारा लागे मामले थे उसको लागू किया गया था, न्यायाधीशों को लगाई गई अयोग्यता से संबंधित संबंधित मामला था। तो इल्बर्ट बिल मुख्यतः ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी, यूरोप के लोगों के मामलों में सुनवाई करने भारतीय न्यायाधीशों पर लगाए गए अयोग्यता को हटाया जाना था, इससे जुड़ा हुआ मामला था। कहने का अर्थ है कि यूरोपीय पर कोई भी केस होगा वो भारतीय न्यायाधीश के द्वारा नहीं सुना जाएगा, केवल वह यूरोपीय न्यायाधीश के द्वारा सुना जाएगा, ऐसा इस बिल में कहा गया था। अब ध्यान रखिएगा, कुछ चीज़ें याद रखिए, जैसे दो फरवरी याद रखना है, दो फरवरी, दो फरवरी अठारह सौ तिरासी, कितना याद रखना, अठारह सौ तिरासी याद रखना है। कौन थे? सर पी सी इल्बर्ट, जो वायसराय विधानसभा के विधि सदस्य थे। कहाँ थे? वायसराय, वायसराय के विधि सदस्य थे, विधि सदस्य के तौर पर नियुक्त किया गया था, विधि सदस्य थे, सदस्य थे। तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइए, प्रथम विधि सदस्य कौन बनाया, किसको बनाया गया था? प्रथम विधि सदस्य अंग्रेजों के द्वारा किसे बनाया गया था? प्रथम भारतीय विधि सदस्य जो शामिल था विधि सदस्य के तौर पर किसे बनाया गया था? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करें। इसी ने यह बिल पेश किया, उसके बाद जाति भेद के आधार पर, क्या जाति भेद के आधार पर, आधार पर यह कानून लाना चाहता था जो विधि द्वारा सभी न्यायिक की अयोग्यता को तुरंत समाप्त करने की बात की थी। और यूरोपीय जो भी लोग हैं भारतीय क्षेत्र में कोई भी अपराध करते हैं, अपराध करते हैं तो भारतीय न्यायाधीश पर उस पर भी सुनवाई कर सके, सुनवाई करें, ना कि केवल यूरोपीय, यूरोपीय न्यायाधीश या उसको यूरोप में जाकर अपने गिल्टी आपको उस पर दिखानी होगी अर्थात उस पर न्यायिक प्रक्रिया अपनाई जाएगी। तो इल्बर्ट बिल इससे संबंधित था, जो आप लोगों को इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। अगर हम बात करें <clears throat> अगले प्रश्न पर आते हैं, नौवें नंबर प्रश्न पर। तो नौवां नंबर प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत की प्रसंविदाबद्ध सिविल सेवा ये को क्या कहता है, commanded civil service of the India सृजन किया और जो कालांतर में भारतीय सिविल सेवा के नाम से जाना जाता है या जानी जा, जानी गई। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या है, Warren Hastings, option B Wellesley, option C Cornwallis, option D William Bentinck. तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी कॉर्नवालिस, आप लोग को जानते ही हैं। इसको सिविल सेवा का क्या कहता है, भारतीय सिविल सेवा का जन्मदाता भी बोलते हैं। इसके द्वारा इस कानून लोक सेवा को सृजित किया गया था। अब बंगाल के गवर्नर जनरल बनने के बाद, बंगाल के गवर्नर जनरल बनने के बाद, गवर्नर क्या है, जनरल, जनरल बनने के बाद यह इस कानून को लाया। इसके बाद राजस्व बोर्डों को निर्मित किया। इसने व्यक्तिगत व्यापार के संबंध में नए नियम किए, अर्थात यह इसे प्रशासनिक भ्रष्टाचार रोकने के लिए भी, भ्रष्टाचार रोकने के लिए भी माना जाता है। प्रशासनिक भ्रष्टाचार, ब्रिटिश जो ब्रिटिश अधिकारी हुआ करते थे, व्यापार में अवैध व्यापार किया करते थे, अपने सगे संबंधियों को लाभ दिया करते थे, तो इसे व्यक्तिगत व्यापार करने से रोका गया। व्यक्तिगत व्यापार अधिकारियों को ध्यान रखिएगा, ना कि नागरिकों को, यूरोपीय नागरिकों को, प्रशासनिक अधिकारियों को रोका गया। इसने कॉर्नवालिस एक कोड लाया, कोड लाया, जैसे आपको मैकियावेली का कोड आप देखते हैं ना, इसी तरह कॉर्नवालिस का एक कोड था जिसके दीवानी और न्यायिक क्षेत्रों का स्पष्ट आवाज किया गया था, विभाजन किया गया था। अगर हम कॉर्नवालिस कोड के बात बात करें को कॉर्नवालिस कोड के बारे में, जिसमें दीवानी और फौजदारी न्यायिक सेवाएं, ध्यान रखिएगा, न्यायिक क्षेत्रों का स्पष्ट विभाजन किया गया था। भारतीय सिविल सेवा के रूप में कालांतर में शामिल किया गया। ये सब इसके तथ्यगत जानकारियाँ थी। इसके अतिरिक्त हम दसवें नंबर प्रश्न पर आते हैं कि आंग्ल नेपाल युद्ध जिसके शासनकाल में हुआ था वह है आंग्ल नेपाल युद्ध। तो ध्यान रखिएगा, इस युद्ध के बारे में थोड़ी सी जानकारी रखनी है। लॉर्ड कॉर्नवालिस के, Lord Hastings, Lord Wellesley, Lord Warren Hastings. तो आपको ध्यान रखना, इसके अतिरिक्त बहुत सी जानकारी आपको दी जाएगी, इसलिए इस तथ्य को रखा गया। तो इसके अतिरिक्त इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन बी, लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में यह आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ है। तो ध्यान रखिए, इसके अतिरिक्त तथ्यों की बात करें हम तो आंग्ल नेपाल युद्ध की बात करें, ये कब हुआ है? तो यह 1814 और 16 के बीच हुआ है। क्लियर है। और लॉर्ड हेस्टिंग का जो जो कालखंड था 1800, जो गवर्नर का गवर्नर का जो कालखंड था वो कब था? 1813 से लेकर अट्ठारह तेईस तक था यह, 1813 से लेकर 23 तक। कौन? लॉर्ड हेस्टिंग की बात हो रही है यहाँ पर, थोड़ा सा आप इसे जानकारी रखिएगा। अब इसके तहत क्या की गई थी? संगोली की संधि।
है ना, संगोली की संधि जो हाल में आप लोग को याद होगा, सीमा विवाद भारत नेपाल के बीच हुई थी, इसी सुगौली संधि की चर्चा होती है जो 1815 में की गई थी। कब की गई थी? 1815 ईस्वी में की गई थी। क्लियर है, थोड़ा सा 1815 ईस्वी में की गई थी। अब यह सुगौली संधि से समाप्त हुआ। और सुगौली संधि को ध्यान रखिएगा, सुगौली संधि की बात की जाए तो 2 दिसंबर दिसंबर 1815 को क्या किया गया, लेखबद्ध किया गया या इसे कानून बनाया गया। और ये इसका अनुमोदन कब किया गया, अनुमोदन की बात की जाए तो 4 मार्च 1816। यह चर्चा जब भी भारत नेपाल युद्ध होता है, भारत नेपाल के बाद सीमा विवाद होता है, तो इस सुगौली संधि की चर्चा जरूर होती है, इसलिए आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए। अगर हम वारेन हेस्टिंग की बात करें तो ध्यान रखिएगा, इसलिए 1776 में सबसे पहले मनुस्मृति को मनुस्मृति को क्या किया, अंग्रेजी अनुवाद किया था, अंग्रेजी अनुवाद करवाया था। इससे प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा किस नाम से, ए कोड ऑफ किससे नाम से, जेंटोलॉज के नाम से, जेंटोलॉज के नाम से मनुस्मृति का क्या किया था, अंग्रेजी अनुवाद किया था। इसके अतिरिक्त हम बात करें कि कलकत्ता में, कलकत्ता में प्रथम मुस्लिम, कलकत्ता में प्रथम मुस्लिम मुस्लिम शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, मुस्लिम शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए मदरसा खोला गया। मदरसा याद रखिएगा, प्रथम मदरसा इसके शासनकाल में खोला। इसके अतिरिक्त हम जो जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विद्यालय खोला था। संस्कृत विद्यालय ऐसा नहीं कि केवल एक तरफ से ये कार्य करा था, बहुत बेहतर कार्य करा था। हालांकि ब्रिटिश उपनिवेशिक औपनिवेशिक शासन साम्राज्य को बढ़ाना इसका मुख्य उद्देश्य था, ध्यान रखिएगा। विद्यालय खोला, सांस्कृतिक विद्यालय के नाम किसके, जोनाथन डंकन नाम याद रखिएगा। यह कब खोला था, सत्रह सौ बेरासी में, याद रखना आपको। अब sir William Jones the Asiatic Society की बात कर ले, इसके अतिरिक्त हम बात करें एक चीज़ और भी जानकारी में यहाँ ले सकते हैं, क्या, the Asiatic Society, Asiatic Society यह किसके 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 द्वारा खोला गया था, याद रखिएगा। एशियाटिक सोसाइटी आपको विलियम जोन्स के सहायता से, विलियम जोन्स की सहायता से कब खोला गया, सत्रह सौ चौरासी में। ये सब पीटी फैक्ट है, आपको जानकारी रखनी है। इसके अतिरिक्त और भी चीज़ें की गई थी इसके काल में, बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति था, इसलिए इसका नाम मैं आपको क्वेश्चन में शामिल किया। इसने भगवत गीता, भगवत गीता का क्या किया, अंग्रेजी अनुवाद कराया था विलियम, विलियम वी विल्किंस, याद रखिएगा विल्किंस के के द्वारा। अब है अभि अभिज्ञान शकुंतलम, याद रखिएगा अभिज्ञान शकुंतलम, शकुंतलम जो ना, नाटक है, शाकुंतलम उसका नाटक का ध्यान रखिएगा, सत्रह सौ नवासी में आपको क्या किया, अंग्रेजी अनुवाद कराया, सबका अंग्रेजी अनुवाद किया था, इसलिए इसे भारतीय संस्कृति का पुनरुद्धार भी कहा जाता है। इस तरह से याद रखिएगा, पुनरुद्धार इसलिए कि इसने यूरोप के साथ, यूरोप के साथ भारतीय संस्कृति सभ्यता को जोड़ा। लोग ब्रिटिश उपनिवेश इन सारे अंग्रेज, अंग्रेजी अनुवाद को पढ़े और अपनी प्रबुद्ध शक्तियों को बढ़ावा दिया था। ग्यारहवें नंबर प्रश्न पर आते हैं। ग्यारहवां नंबर प्रश्न क्या है, भारत में देखिए बहुत इजी प्रश्न है, पर इसके अतिरिक्त कुछ जानकारी आपको मिलेगी। भारत में पहली रेलवे लाइन कब शुरू की गई? ऑप्शन के तौर पर देखते हैं तो ऑप्शन है अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ पचास, अठारह सौ, फिर हो गया अठारह सौ, आप इसे साठ कर लीजिएगा, अठारह सौ नब्बे। थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो जाता है, थोड़ा सा उसको ठीक कर लिया जाएगा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए अठारह सौ तिरपन। अगर इसकी स्थिति में बात करें तो ये किसके काल कालखंड में हुए थे? तो लॉर्ड डलहौजी, याद रखिएगा लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में हुए थे। इसका शासनकाल कब था? अठारह सौ अड़तालीस से लेकर अठारह सौ छप्पन, याद रखिएगा अठारह सौ छप्पन याद रखना। इसके शासनकाल में हुआ था। इसकी स्थापना प्रथम रेलवे लाइन बनाई गई अठारह सौ तिरपन। हालांकि इसका उद्देश्य ब्रिटिश, ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्य को बढ़ाना, उसमें खरीद जो भारतीय संपदा है उसको ब्रिटिश तक लाना है। कहाँ से खाना, कहाँ से थाने से लेकर, थाने से लेकर कहाँ तक, आपको बम्बई से थाने, कहाँ तक, बम्बई से थाने तक इसे लाया गया। आपको ध्यान रखना, परिचालन शुरू किया गया था। इसके अतिरिक्त लॉर्ड डलहौजी के द्वारा अठारह सौ चौवन में क्या किया गया, एक डाक टिकट जारी किया गया, डाक टिकट भी जारी किया गया, प्रचलन शुरू किया गया उसका। पहली बार सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस हम जैसे आपको देखते हैं नली नाले बनाते हैं, सार्वजनिक सॉरी सार्वजनिक जनिक आपको निर्माण, आपको पीडब्ल्यूडी आपको नाम सुनते होंगे विभाग, इसी के द्वारा पीडब्ल्यूडी इसके द्वारा स्थापित की गई। अब लोक शिक्षा, लोक शिक्षा की बात की जाए विभाग, इसकी भी स्थापना अठारह सौ चौवन में इसके द्वारा की गई थी। तो महत्वपूर्ण व्यक्ति था लॉर्ड डलहौजी, तो इसे आप लोग को एग्जाम के फैक्ट के तौर पर जानकारी रखनी है। अगर इसके अतिरिक्त हम बात करें लाल, अगले प्रश्न पर बात करें, बारह नंबर प्रश्न को देखते हैं तो इसमें निम्नलिखित में से कौन भारत का प्रथम वायसराय था? बहुत ही इजी प्रश्न है, फिर भी आप लोग को जानकारी रखनी, इसके अतिरिक्त कुछ जानकारियां हैं। तो ऑप्शन ए में Lord Dalhousie, Lal Lord Clive, option D, option B Lord Cornwallis, option C Lord Canning, option D Lord Ripon. तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका लॉर्ड कैनिंग इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन सी। इसके अतिरिक्त लॉर्ड कैनिंग के बारे में कुछ तथ्यगत जानकारी आपको होनी चाहिए, जैसे यह कंपनी का, ब्रिटिश कंपनी का ध्यान रखिएगा, ब्रिटिश कंपनी का, ब्रिटिश कंपनी का क्या था आपको प्रथम, आपको अंतिम गवर्नर जनरल था, अंतिम गवर्नर जनरल था और प्रथम जनरल, याद रखिएगा जनरल, और अं-, प्रथम, प्रथम वायसराय था।
वायसराय था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इसी के शासनकाल में होती है, यह महत्वपूर्ण है। उसके अतिरिक्त हम यूरोपियों का श्वेत विद्रोह देखते हैं, यूरोपीय सेना में श्वेत विद्रोह देखते हैं ना, नाम आपसे पूछता होगा श्वेत विद्रोह, तो इसी के शासनकाल में हुआ था, अठारह सौ उनसठ में हुआ था। अगर भारतीय दंड संहिता की बात करें, भारतीय दंड संहिता, तो संहिता की बात करें तो ध्यान रखिएगा 1800 कब हुई थी भारतीय दंड संहिता? अठारह सौ उनसठ। और भारतीय दंड संहिता, सॉरी, भारतीय विधि संहिता, भारतीय दंड संहिता अठारह सौ इकसठ होगा, अठारह सौ इकसठ मिसप्रिंट हो जाता है। भारतीय विधि संहिता की बात करें, विधि संहिता की बात करें तो यह कब था, याद रखिए अठारह सौ उनसठ में, आपको याद रखना है, ठीक है। इसका निर्माण किया गया लॉर्ड कैनिंग के द्वारा। चलिए ते-, तेरहवें नंबर प्रश्न पर आते हैं, किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में कर दी गई थी? प्रीवियस ईयर में जाके देखिएगा, इसके प्रश्न आपको पूछे गए हैं, ठीक है ना। ऑप्शन ए है लॉर्ड कर्जन, ऑप्शन बी है लॉर्ड मेयो, ऑप्शन सी है Lord Ripon, option D Lord Wellesley. तो सही उत्तर इसका ऑप्शन बी होगा, लॉर्ड मेयो के को उसके शासनकाल के दौरान ही मार दिया जाता है अठारह सौ बहत्तर में। ध्यान रखिएगा अठारह सौ बहत्तर इनका डेट याद रखिएगा आप लोग। तो यह चलिए अब हम इसकी बात करते हैं, इनके द्वारा मेयो कॉलेज की स्थापना की गई। सबसे पहले तो आप लोग को यह नाम याद रखना, मेयो कॉलेज कब? अठारह सौ बहत्तर में ही, उसी साल इसकी स्थापना हुई। इन्हों इनके कार्यकाल में भारतीय सांख्यिकी, याद रखिए क्या, सांख्यिकी सर्वेक्षण एवं सर्वेक्षण प्लस याद रखिएगा क्या, वाणिज्य विभाग का गठन किया गया, वाणिज्य विभाग का स्थापना या गठन किया गया था। क्लियर है। उसके अतिरिक्त प्रथम जनगणना कराया गया था इन्हीं के काल में, अठारह सौ बहत्तर में प्रथम जनगणना, जनगणना कराया गया था अठारह सौ बहत्तर में इनके शासनकाल में। अब इनको हत्या कौन की थी, हत्या के बारे में हम बात करें तो हत्या इनकी की, किया था आठ फरवरी, याद डेट रखना, आठ फरवरी अठारह सौ बहत्तर में शेर अली अफरीदी के द्वारा, अफरीदी के द्वारा किया गया था। यह कौन था? एक अफगान था, अफगान था जिसने इसे चाकू मारकर हत्या कर दी थी। यह जानकारी आपको तथ्यगत रखनी है। चौदह नंबर देखते हैं, आपको भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसने की थी, यह प्रश्न आपसे पूछता है। प्रश्न के तौर पर देखते हैं ऑप्शन क्या है। ऑप्शन में है A Lord Curzon, option B Lord Wellesley, option C Lord William Bentinck, option D Warren Hasting. तो इसका सही उत्तर क्या होगा? लॉर्ड कर्जन के कालखंड में यह घटना घटी थी, जिसकी जानकारी आप लोग को होनी चाहिए। अगर इसके अतिरिक्त हम बात करें देखिए विलियम जोन्स का नाम आप लोग को याद रखना है, विलियम जोन्स द्वारा भारत में, भारत में पुरातत्व सर्वेक्षण संबंधी प्रयास किया गया था कलकत्ता में, कलकत्ता याद रखिएगा में एशियाटिक सोसाइटी, अभी मैंने पिछले प्रश्न में भी इसकी चर्चा किया था, एशियाटिक सोसाइटी, सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में स्थापना के साथ आरंभ होता है। पर लॉर्ड कल, लॉर्ड जो कैनिन है, ध्यान रखिएगा, कैनिंग के द्वारा अठारह सौ इकसठ ईस्वी में क्या किया, अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर याद रखिए, अलेक्जेंडर कलिंगम का नाम आप लोग सुनते होंगे, कलिंगम को पुरातत्व का सर्वेक्षक नियुक्त किया गया था, पुरातात्विक सर्वेक्षक। इसी के निर्देशन में आप लोग सुनते होंगे कि हड़प्पा काल सभ्यता के बारे में इसने चर्चा की थी, बहुत से सर्वेक्षण किए गए थे इसी के निर्देशन में। क्लियर है। अठारह सौ सत्रह, अगर हम अठारह सौ इकहत्तर की बात करें, अठारह सौ इकहत्तर में तो इस सर्वेक्षण को अलग करके एक विभाग गठित किया गया था। पूरा तात्विक सर्वेक्षण जो था उसको अलग करके एक विभाग बनाया गया और विभाग लॉर्ड कर्जन के द्वारा प्राचीन स्मारक के तौर पर इसे बनाया गया था। लॉर्ड कर्जन के द्वारा यह किया गया था। प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम 1909 लाया गया, ठीक है ना, उसी नौ के तहत ये पहली बार ऐतिहासिक इमारतों की सुरक्षा के लिए, मरम्मत को ध्यान रखने के लिए इसी एक्ट के तहत लगभग पचास हज़ार पौंड की धनराशि दी गई, जिसके आधार पर हम पुरातात्विक साक्ष्यों को क्या करते हैं, आपको सुरक्षित करते हैं। अगर लॉर्ड कर्जन की हम बात करें तो लॉर्ड कर्जन के संदर्भ में ध्यान रखिएगा, लॉर्ड कर्जन के संदर्भ में आपको यह याद रखना है इसका कार्यकाल कब था, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच, महत्वपूर्ण है। अब इसके दौरान उन्नीस सौ एक में, उन्नीस सौ एक में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, S I A S I, अभी हाल में चर्चा है ज्ञानवापी मामले में या उससे पहले और भी, और उससे पुरातात्विक सर्वेक्षण का जो आकलन किया जाता है, सोचिए लॉर्ड कर्जन की संस्थापित संगठन है, इसको देता है, रूप देता है। मार्शल को ध्यान रखिए, जॉन मार्शल को इसका, जॉन मार्शल याद रखना है, जॉन मार्शल को इसका प्रथम निदेशक बनाया गया था, महानिदेशक या इसको निदेशक बनाया गया था इसके काल में। तो आपसे प्रश्न पूछ सकता है महानिदेशक किसे बनाया गया था, लॉर्ड आपको जॉन मार्शल को। अब अंतिम प्रश्न आज के सीरीज में अंतिम प्रश्न हम देखेंगे और आगे बढ़ेंगे। भारतीय पुरातत्वीय सर्वेक्षण की स्थापना के बाद इसके प्रश्न को देखेंगे पंद्रह नंबर कि एक नवंबर उन्नीस सौ अठारह सौ अंठावन में महारानी विक्टोरिया का एक घोषणा पत्र पढ़कर सुनाया था लॉर्ड कैनिंग ने। तो यह ऑप्शन के तौर पर देखते हैं कहाँ से सुनाया था, इलाहाबाद से, कलकत्ता से, बम्बई से, मद्रास से। तो ध्यान रखिएगा कहाँ से सुनाया, कहाँ पर सुनाया गया था। तो ऑप्शन ए सही होगा, इलाहाबाद से। अगर इसके अतिरिक्त हम जानकारी कुछ रखें इसके बारे में तो कुछ जानकारी जैसे अठारह सौ सत्तावन क्रांति जो हुई थी उसके बाद एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी की घोषणा इलाहाबाद के दरबार में हुई थी। कहाँ पर? इलाहा, इलाहाबाद के दरबार में, दरबार याद रखना है। प्रथम वायसराय के द्वारा, प्रथम वायसराय जो थे, वायसराय कौन थे? आपको लॉर्ड कैनिंग, याद रखना है। यह सब प्रश्न आपसे पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है, ऐसा नहीं कि ऑब्जेक्शन। अगर लॉर्ड कैनिंग भारत के ब्रिटिश कंपनी अंतिम गवर्नर था और प्रथम वायसराय था, यह भी आप लोग पूछा जाता है। आपको इस भारतीय यूरोपीय सेना द्वारा श्वेत विद्रोह इसके शासनकाल में होता है। अभी मैंने बताया संहिता आपको बनाया गया, बहुत से विधि कानून बनाए गए, तो इसके शासन में काल में हुए थे। तो चलिए आपको MCQ सीरीज़ में आज इतना ही, फिर हम लोग गवर्नर जनरल के MCQ सीरीज़ में आएंगे। तो आप लोग को क्या करना, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। इसका पीडीएफ आप लोग को आज शेयर किया कर दिया जाएगा टेलीग्राम पर, पर नेक्स्ट डे से आप लोग को पैकेज में ही लेना होगा, क्योंकि कुछ तो हमें सिस्टम को चलाने के लिए चाहिए जिससे हम न्यूनतम चीज़ों को न्यूनतम पैसे लेकर अधिकतम सेवाएं दे सके। आपको केवल निन्यानवे रुपये पेड करना होगा टैक्स प्लस टैक्स के साथ। आपको अप्रोक्स एक सौ दस, एक सौ बीस के आसपास पड़ेगा, ज़्यादा राशि नहीं। इस पर सारे पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सभी पर हम चर्चा करेंगे। इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए लिंक को आप शेयर कर सकते हैं और वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को भी दे सकते हैं। पीडीएफ में महत्वपूर्ण लिंक दिए रहते हैं, उससे आप कनेक्ट हो सकते हैं हमसे। चलिए फिर कल मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।